दोस्तों, अगर नये साल पर आप भी पिकनिक मनाने के शौकीन हैं तो आपको इन पांच बातों पर ज़रूर ध्यान देना चाहिए, नहीं तो दोस्तों आप मुश्किल में पड़ सकते हैं। चलिए बताते हैं आपको। परिवार के साथ पिकनिक मनाने अगर आप जा रहे हैं तो इस बात का आपको ध्यान रखना चाहिए कि वह जगह सुनसान या संदिग्ध इलाका ना हो। पिकनिक करने से पहले पिकनिक के लिए चुने गए स्थान के बारे में लोगों से आपको ज़रूर पूछ लेनी चाहिए कि क्या वह स्थान पिकनिक करने के लिए सही है या नहीं है। पिकनिक के लिए ज़्यादा घने जंगल या ज़्यादा रिमोट एरिया में आपको नहीं जानी चाहिए। दोस्तों, पिकनिक मनाने के दौरान किसी भी प्रकार का आपको कोई भी नशीला पदार्थ किसी भी जंगल में लेकर नहीं जाना चाहिए और साथ ही साथ आपको यह ध्यान रखना चाहिए कि अगर आप पिकनिक मना रहे हैं उस समय आपको नशीली पदार्थों का भी सेवन नहीं करना चाहिए, नहीं तो आप लोगों का आपसी में भिड़ंत हो सकती है, झगड़ा लड़ाई हो सकती है। इसलिए नशीली पदार्थों से बचकर ही आप नये साल का पिकनिक मनाएं। दोस्तों, परफेक्ट सेल्फी के चक्कर में कई लोगों की जान चली गई है। आपको यह ध्यान रखना चाहिए कि जहां पर आप खड़े होकर आप अपनी सेल्फी ले रहे हैं वह जगह सेफ है या नहीं। सेल्फी लेते समय इस बात का भी ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है कि आप सेल्फी किस मौके के लिए ले रहे हैं। इतना ही नहीं, आप कहाँ हैं इस बात का भी आपको ध्यान रखना चाहिए। ऐसा ना हो सेल्फी के चक्कर में आप मुसीबत में पड़ जाएं। दोस्तों, पिकनिक मनाने से पहले आपको भोजन संबंधित बातों को ध्यान में रखना चाहिए, क्योंकि दोस्तों इस समय आप जंगलों में भोजन को तैयार करते हैं और आपको यह जान लेना चाहिए कि किस चीज़ के साथ आपको क्या चीज़ नहीं खाना चाहिए, उसी के हिसाब से आपको भोजन तैयार करना चाहिए, नहीं तो दोस्तों आप मुश्किल में पड़ सकते हैं। इसलिए आप जब भी पिकनिक मनाएं तो इस बात का ज़रूर ध्यान दें कि आपको किस चीज़ के साथ में क्या चीज़ खाना चाहिए और क्या चीज़ नहीं खाना चाहिए। दोस्तों, सूर्यास्त के दौरान या उससे पहले ही आपको अपने पिकनिक कार्यक्रम को समाप्त करके अपने घर लौट आना चाहिए, नहीं तो दोस्तों जंगलों में छोटे-छोटे कीड़े मकोड़े होते हैं, हो सकता है कि वो आपको नुकसान पहुंचा दे। तो आप लोगों को यह जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।